हेलो दोस्तों, welcome to electronic study YouTube channel. नमस्कार, बात कर लेते हैं यहाँ पर एक न्यूज़ को लेकर के आज की। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे लिखा है बारहवीं पास करने के बाद आर आई ई से करें बीएड। तो यहाँ पर ये आर आई ई एग्जैक्टली है क्या, ध्यान दीजिएगा। ये न्यूज़ जो है वो देहरादून की है, विशेष ख्याल रखिएगा यहाँ पे, ठीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो इसके बारे में थोड़ा सा जान देते हैं भाई, उत्तराखंड की बात है बगल में, तो जो भी वहाँ से रिलेट करते हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है न्यूज़ आपका। यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को मैं बता दूं, अगर आप पूरी तरीके से डीएलएड 3rd सेमेस्टर के जो पीडीएफ नोट्स हैं उनको प्राप्त करना चाह रहे हैं तो आप इस नंबर पर eight zero eight one seven four three seven three four इस पर आप जो है मैसेज करके प्राप्त कर सकते हैं। तो यानी कि अस्सी इक्यासी चौहत्तर सैंतीस और चौंतीस। थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लेते हैं। 4 वर्षीय इंटीग्रेटेड बीएड के लिए कर सकते हैं ऑनलाइन आवेदन। थोड़ा सा आप डिटेल में पढ़ सकते हो यहाँ पर कि आ, पूरी तरीके से कई छात्र बीएड करके शिक्षक बनना चाहते हैं लेकिन ग्रेजुएट नहीं हैं। ऐसे में national council of educational research and training से आप यानी कि एन सी ई आर टी के बाद आप जो है हाँ, 12th के बाद सीधे बीएड कर सकते हैं, उसको लेकर के यहाँ पर बात हो रही है। आपके डीएलएड और 2017 बैच और 2018 बैच से भी रिलेटेड न्यूज़ है। एक न्यूज़ कल मैंने डाली थी और वहाँ पर जी हाँ ये आ, जो देखने को चीज़ें मिल रही थी, अमर्यादित शब्दों का प्रयोग आप लोगों के द्वारा, जो लोग वहाँ पर कमेंट्स किए हैं वो अच्छी तरीके से जानते हैं, उसको भी मैं थोड़ा सा आपके जो कमेंट्स हैं उसका भी मैं आंसर देना चाहूँगा यहाँ पे। तो बाकी चीज़ें आप डिटेल में प्लीज़ इसको पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर मैं पूरा आपको ये जो पेज है ये मैं दिखाई दे रहा हूँ कितना कितना है आपका कि अभ्यर्थी के ग्रेजुएशन में कम से कम 60% जो है अंक होने ज़रूरी हैं। यहाँ पर प्रवेश परीक्षा देने के बाद एक छात्र की परीक्षा के 80% और 12th या फिर ग्रेजुएशन के 20% अंकों के आधार पर रैंक सूची जारी की जाएगी। उत्तराखंड देहरादून के लिए न्यूज़ था। यहाँ पर कल एक मैंने न्यूज़, चूँकि एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ, बिल्कुल ऐसे ही कुछ वहाँ पर चीज़ें जो है जो न्यूज़ था वो देखने को मिली थी। बिल्कुल चूँकि अभी आप लोगों को अच्छे तरीके से पता होगा कि पीडीएफ नोट्स के लिए मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, तो जो मुझे ऐसे ही कि ब्रेकिंग न्यूज़ करके और जो कल मैंने एक न्यूज़ डाला था कि इक्कीस अप्रैल को आपका डीएलएड रिज़ल्ट अपलोड कर दिया जाएगा, 22 को आपका जो है 18 बैच इस पर और 17 बैच इस पर अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से फिर से मुझे जो है कई सारे मैसेज देखने को मिल रहे हैं और नीचे उसमें ये पूछा जा रहा है क्या सर ये सही है कि नहीं। अब आप लोग ज़रा खुद से डिसाइड करें कि वहाँ पर एक व्हाट्सएप नंबर देने पर आप लोग इतने लोग हो स्टूडेंट्स जो पढ़ाई कर रहे हो और वहाँ पर अगर ऐसे मैसेज आ रहे हैं तो आप कितनों का रिप्लाई करेंगे बैठ के, ठीक है, स्पष्टीकरण कितनों का देंगे। तो सबसे आसान तरीका क्या होता है कि आप जो है कि वीडियो के माध्यम से उनको बता पाएँ कि वो चीज़ें आपकी अभी फ़िलहाल सही नहीं हैं। लेकिन आप लोग जो है पूरा वीडियो, सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अगर आप वो पूरा वीडियो कल शाम का देखते तो आपको समझ में आ जाता एग्जैक्टली कि उसमें मैं कहना क्या चाह रहा था। वो जो चीज़ें लिखी थी कि शुभकामनाएं अग्रिम, कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि शुभकामनाएं क्यों दे रहे हो, अरे भाई मैं नहीं दे रहा, आप ही लोग हो जो मुझसे पूछते हो, तो मेरा क्या औचित्य बनता है कि मैं एक वीडियो के थ्रू आप लोगों को बता पाऊँ।
ठीक है। और वहाँ पर जो, जी हाँ, जो भी शब्द आप लोगों ने लिखे हैं वो तो मैं पढ़ता ही रहता हूँ, मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ, तो वो तो आपकी छवि को अच्छी तरीके से बता ही रहा है, बहुत अच्छी अच्छी तरीके से उसको जानते हैं। थोड़ा अच्छा भी नहीं लगा, लेकिन ठीक है, आप लोग वहाँ भी गलती कर रहे हो थोड़ा सा कि वीडियो पूरा देख नहीं रहे हो। कुछ ऐसी ही वीडियोस मेरे पास आएंगी, अगर आपके पास आप होते वहाँ पर और कई सारे मैसेज आपको मिल रहे होते, देन आप क्या करते, ठीक है। तो प्लीज़ समझने की कोशिश कीजिए पूरी तरीके से, और ऐसे शब्दावली का प्रयोग, अभी वही चीज़ मैं आपको ना बताऊं, मैं आपके कमेंट्स में रिप्लाई ना करूं तो आप कहेंगे कि मैं रिप्लाई नहीं करता, ठीक है। तो थोड़ा सा, जी हाँ, होप्स हो कि आप मेरी बात समझ रहे होंगे पूरी तरीके से। और शुक्रिया जो है इस वीडियो को पूरी तरीके से देखने के लिए। बाकी आप इसके बारे में पूरी तरीके से यहाँ पर जान सकते हैं, जो ये मैंने देहरादून उत्तराखंड की न्यूज़ बताई। दूसरी चीज़, अगर आप बात करते हैं रिज़ल्ट को लेकर के, तो मैंने बोला था इस वीक, जी हाँ, जो वीक शुरू होने वाला है मंडे से, इसमें जो है देने की बात की गई थी। ऐसी जो अफवाहें हैं जो बीच-बीच में देखने को मिलती हैं, जैसे मैंने अभी इसमें फिर से दिखाया जो देखने को मिला है, ठीक है, तो वो आपको आ, उनसे जो है थोड़ा बच के रहें। मैं हूँ आगाह करने के लिए, वो बात अलग है कि आप सामने से मुझे गालियाँ दे देते हैं। चलिए इट्स ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। शुक्रिया तब तक के लिए।